सो व्हाट्स पीपल, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, फ़ोन बार बार ओवर हीटिंग का इशू दे रहा है। खैर आप लोग मेरी जानो, आप लोगों के लिए वीडियो बनाना ज़रूरी है, इसलिए आज मैं वीडियो लेके आया हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग है। गाइस एक छोटा सा सपोर्ट दिखाना हो आप लोगों को तो मेरा दूसरा चैनल है हर्ष चौहान नाम का, उसे जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। छोटा सा चैनल है, उसे भी बड़ा कर दीजिए, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डेली वीडियोस डालता हूँ, गाड़ी पे ही डालता हूँ, लेकिन फन वीडियोस डालता हूँ। खैर भाई लोग, आज की जो वीडियो इस टॉपिक पर रहने वाली है कि आज मैं आपको बताऊंगा कि भाई जो स्टॉक alloy wheels होते हैं और हम लोग जो बाहर से alloy wheels लगाते हैं, custom AFTERMARKET ALLOYS भी आप उन्हें बोल सकते हैं, तो कौन से अच्छे रहते हैं, क्या क्या एडवांटेजेस हैं, दूध का दूध पानी का पानी आज मैं करूँगा। एंड DETAILED VIDEO लेके आया हूँ और पूरी रिसर्च के साथ लेके आया हूँ, तो मेक श्योर प्लीज़ एंड तक देखिए। एंड एग्री करते हैं नहीं करते हैं वो भी कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिए, उस चीज़ पर हम लोग गौर करेंगे। खैर भाई लोग बिना इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस वीडियो स्टार्ट होने से पहले सब्सक्राइब बटन पे दबाना ना भूलें, और जैसे ही आप सब्सक्राइब बटन पे दबा देंगे उसके बाद आपके पास एक बेल आइकन आएगा और उसे भी दबा दे ताकि आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए कि मैंने कब नई वीडियोस डाली हैं। तो भाई देखो, टाइटल आपने पढ़ लिया होगा, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं रखूंगा, शॉर्ट रखूंगा ताकि आप लोगों को भी मज़ा आए देखने में। खैर भाई आज का जो है मैं डिटेल्ड कंपैरिजन करने वाला हूँ एंड आप भी लोग कई हद तक इससे एग्री करेंगे। तो सबसे पहले फटाफट हम लोग स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहली दिक्कत क्या आती है। तो हर्ष चौहान वाले चैनल पे आपने देखी होगी कि भाई चूंकि ये टायर का जो विड्थ होती है ये चौड़ी होती है, इतने चौड़े टायर्स होते हैं, तो ये जो सारा रेत है अगर आप थोड़ा सा भी इनको पानी में से ले जाते हैं तो ये जो रेत है ये ऊपर तक लगने लग जाता है, यहाँ तक आने लग जाता है। बेशक आप थोड़ी सी गाड़ी चलाओ, आज मैंने चलाई थी इतना पानी भी नहीं था, थोड़ा बहुत जो पानी वानी बचा था, उसके बाद ये ऐसा कुछ हाल हो रखा है भाई। तो ये सबसे प-, बड़ी डिसएडवांटेज है अगर आप बाहर से alloy wheels लगाते हैं। ये तब होती है जब आप फेंडर लाइनिंग से बाहर वाले alloy wheels लगाते हैं, मतलब चौड़े लगाते हैं। यहीं पे हम लोग बात करेंगे इन alloy wheels की, तो आपको दिख रहा होगा कि भाई ये alloy wheels जो हैं ये फेंडर के बाहर नहीं जाते, ये फेंडर के अंदर है, टायर इस तरफ मुड़ा हुआ है, इसलिए आपको लग रहा होगा। पीछे वाले से आपको अंदाजा लग जाएगा कि देखो यहाँ पे आपको पूरा फर्क दिख रहा होगा, वो रेड्स वाले हैं वो बाहर निकले हुए, ये अंदर है, जिसकी वजह से जो है इनमें रेत है सिर्फ यहाँ नीचे नीचे लगता है, पर इधर इधर तक नहीं आता, ऊपर ऊपर तक नहीं आता, जैसे कि आपको उसमें दिख गया होगा। वो पहली सबसे बड़ी दिक्कत है जो हमको इसमें फेस करनी पड़ती है। सेकंड गाइस मैं आपको दिक्कत बताता हूँ ये कि बहुत बड़ी ये है कि रीसेल वैल्यू आपको इन alloy wheels की बिल्कुल नहीं मिलेगी, इसकी मिलेगी। मैं बताता हूँ इन alloy wheels को आज भी मैं बाईस से तेईस हज़ार के रुपये के आसपास बेच सकता हूँ। और इनकी बात करूँ तो ये वाले alloy wheels जो हैं टायर समेत तीस चालीस हज़ार के आसपास आ जाते हैं। तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रीसेल वैल्यू जो है इन alloy wheels की कुछ खास नहीं है। और मैं एक चीज़ और बताता हूँ, ये जैसे ही गाड़ी में आप लग लगा लो, नट घुमा लो, उसके बाद इनकी जो कीमत है हाफ हो जाती है alloy wheels की। और ये वाले अगर आपने प्रॉपरली मेंटेन कर रखे हैं तो शोरूम वाले भी वापस ले लेते हैं। इवन तो अगर आप खुद लेने भी जाते हैं, अ, AFTERMARKET ALLOYS तो वो भी आपसे वापस ले लेंगे दुकान वाले। और अगर आप इनके ग्राहक ढूंढते हैं तो आपको बहुत सारे ग्राहक मिल जाएंगे original alloy wheels के, because original की बात ही अलग होती है। थर्ड चीज़ गाइस मैं आपको बताता हूँ, ये जो alloy wheels हैं इनको अगर आप हाई स्पीड पे लेके जाते हो तो मैं नहीं बोलता मतलब सभी गाड़ियों में आता है, बट हाँ फोर्टी परसेंट गाड़ियों में थोड़ा बबलिंग का इशू आएगा कि जो टायर से गड़ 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 करने लग जाते हैं।
अगर हम लोग बात करते हैं ORIGINAL ALLOY WHEELS की, यानी कि स्टॉक ALLOY WHEELS की, तो उनमें ये इशू नहीं आता अनलेस अनटिल आपकी गाड़ी का जो बैलेंसिंग है या फिर जो व्हील अलाइनमेंट है वो ख़राब हो। तो ये सेकंड है, थर्ड डिसएडवांटेज है जो आपको बाहर वाले ALLOY WHEELS में मिलती है देखने को। उसके बाद गाइस अब मैं बात करता हूँ कि अगेन क्या आती है, तो भाई इनकी जो लाइफ है वो कंपेरेटिवली थोड़ी कम होती है कंपेयर टू these. ये जो है मेरे साठ हज़ार किलोमीटर चल चुके हैं और ये वाली जो है साठ भी सत्तर हज़ार के आसपास चल चुके हैं। एंड ये वाली जो है ये अभी मैंने इतने नहीं चलाए, बट हाँ दस हज़ार के आसपास मैंने चला दिए होंगे। पर वो अगेन डिपेंड करता है कि टायर्स कौन से लगवा रहे हो आप, कंपनी वाले लगवाओगे तो शायद ये भी इतने दे देंगे, बट मैंने आपको ऑन एन एवरेज बताया कि ये वाली जो ALLOY WHEELS हैं इनकी जो लाइफ है वो थोड़ी ज़्यादा होती है कंपेयर टू जो अगर आप बाहर से लगवाते हैं उसके। नेक्स्ट जो है डिसएडवांटेज गाइस मैं आपको बताता हूँ ये कि अगर आप ये अच्छी क्वालिटी के ALLOY WHEELS नहीं लेते तो थोड़े दिन बाद इनमें से पपड़ी उतरनी शुरू हो जाती है। यानी कि अभी तो ये नए ALLOY WHEELS हैं, थोड़े दिन बाद अगर ये अच्छी क्वालिटी के नहीं होंगे तो इनकी पपड़ी उतरनी शुरू हो जाती है और नीचे जो है मटेरियल वो अगर मिक्सड होता है, यानी कि अच्छा नहीं होता, प्योर नहीं होता, तो दिखने लग जाता है। और इनकी बात करें तो भाई इनकी पपड़ी कभी भी नहीं उतरती। हालांकि इसमें स्क्रैच जैसे इशूज़ आते हैं, देखो अगर जैसे आपकी गाड़ी जो है साइड डिवाइडर में लग गई, ये सब स्क्रैच इशूज़ आ सकते हैं, बट पपड़ी जैसा उतरने का इनमें कुछ भी नहीं आता अगर आपके ORIGINAL ALLOY WHEELS होते हैं उसमें। नेक्स्ट डिसएडवांटेज बताता हूँ गाइस मैं आपको कि इनकी जो स्ट्रेंथ होती है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है कंपेयर टू these, और चूंकि स्ट्रेंथ इनकी कमज़ोर होती है तो जैसे ही आप इन्हें गड्ढे पे से कुदाते हैं, यहाँ से कुदाते हैं, तो इनमें जो है बैलेंसिंग आउट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कंपेयर टू those. और मैंने इस गाड़ी को भी इतना उछाला भी नहीं है, सही बताऊँ, जब मैं उछालूंगा उसके बाद पता चलेगा, बट हाँ वो वाली गाड़ी उछल भी जाती है तो उसमें ऐसा कुछ नहीं आता है कि जो अपने ALLOY WHEELS हैं वो बेंड हो गए हैं, ऐसा कुछ हो गया। तो ये वाले ALLOY WHEELS की स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है। नेक्स्ट आती है गाइस फ्यूल इकोनॉमी। मैं बताता हूँ कि ये वाले ALLOY WHEELS और एक अगर मैंने डेल्टा खड़ी कर रखी है तो दोनों में इतनी ज़्यादा, इतनी ज़्यादा नहीं, बहुत मिनिमल सा डिफरेंस आएगा और शायद ना भी आए। बट कंपेयर करूँ कि अगर ये वाले ALLOY WHEELS मैं यहाँ पे लगाता हूँ और ये वाले यहाँ पे लगाता हूँ तो इससे जो है बलेनो की माइलेज थोड़ी बहुत कम हो जाती है। एक दो के आसपास जो है ऊपर नीचे आपको नीचे ही मिलेगी, ऊपर तो नहीं मिलेगी, नीचे जो है आपको माइलेज इसकी हो जाएगी। तो फ्यूल इकोनॉमी भी अगर आप बाहर से ALLOY WHEELS लगवाते हैं तो गिरती ही गिरती है, मैंने पर्सनल भी फील करा और आपको भी पता होगा, ठीक है गाइज। नेक्स्ट है कि अगर आपकी गाड़ी में पावर स्टीयरिंग है तो आप एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस महसूस करेंगे। डिफरेंस मैं बताता हूँ कैसे महसूस करेंगे। अगर आपने आपकी गाड़ी में जो है ALLOY WHEELS लगा रखे हैं तो जो स्टीयरिंग होता है वो थोड़ा सा टाइट हो जाता है कंपेयर टू अगर आपकी गाड़ी जो है उसके जो ALLOY WHEELS हैं वो स्टॉक होंगे। स्टॉक वाले में जो ALLOY WHEELS हैं वो एकदम स्मूथ रहते हैं, बट अगर आपने बाहर से करवा रखे बट अगर आपने बाहर से लगवा रखे हैं तो आपकी जो स्टीयरिंग व्हील होती है वो थोड़ी सी टाइट हो जाती है। इसको मैं डिसएडवांटेज भी बोल सकता हूँ, मैं एडवांटेज भी बोल सकता हूँ, because कई लोग क्या फील करते हैं कि जब उनकी गाड़ी का स्टीयरिंग टाइट हो जाता है तो हायर स्पीड्स में वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है, because जो गाड़ी है वो चिपके चलती है। मैं इस चीज़ को मानता हूँ कि ये कई हद तक सही भी है कि गाड़ी जो है वो चिप चिप के चलने लग जाती है नीचे सड़क पर, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहती है एंड थोड़ी मतलब अच्छी पकड़ बन जाती है, तो काफ़ी स्ट्रांग हो जाती है।
नेक्स्ट डिसएडवांटेजेस गाइस हर गाड़ी में तो नहीं आएगी, बट अगर आप चौड़े alloy wheels लगाते हैं तो आपकी गाड़ी का जो फेंडर है वो टूटना निश्चित है, क्योंकि अभी देखो इसमें कोई नहीं बैठा, बट जैसे ही लोग बैठ जाते हैं तो उसके बाद जो है गाड़ी गड्ढों में टच होने लग जाती है। जब टच होती है तो ये ऊपर करके यहाँ पे फेंडर तोड़ देती है। यहाँ पे पीछे वाला टायर नहीं है, आगे वाले टायर से आपको समझ आ जाएगा। देखो आप टायर की ये गुद्दी भी घिसी हुई है, यहाँ से दिख रही होगी आपको, और जो है वो फेंडर भी टूट जाता। बट यहीं पर बात करें हम लोग ये alloy wheels, तो इसमें अगर आप कितना भी वजन रख लो, क्योंकि ये फेंडर लाइनिंग से अंदर है तो अंदर की जो स्पेस है वो सारी यूटिलाइज हो जाती है और जो है ये टच नहीं होता ऊपर से, तो आपकी गाड़ी को भी नुकसान नहीं होगा। एंड दूसरी चीज़ गाइस मैं बताऊँ कि जब अगर आपकी गाड़ी में स्पेसर है, ये भी नेक्स्ट डिसएडवांटेज लगा देता हूँ, ये अगर आप अपनी गाड़ी में स्पेसर लगा रखा है तो गाड़ी पीछे आगे पीछे से उठ जाती है, आगे से झुक जाती है, जिसकी वजह से आगे के जो शॉकर हैं, बेयरिंग्स हैं, वो सारे ढीले हो जाते हैं, डैमेज भी हो सकते हैं। तो ये भी नेक्स्ट बहुत बड़ी डिसएडवांटेज है जो आपको फेस करनी पड़ सकती है अगर आपने आपकी गाड़ी में जो है alloy wheels लगवा रखे हैं उसकी वजह से। अब गाइज बहुत सारी डिसएडवांटेजेस की बात कर ली मैंने, शायद आप लोग एग्री करें ना करें वो आपके ऊपर है पूरा का पूरा। अब मैं बात करता हूँ कि एडवांटेज क्या है alloy wheels की, तो मैं बताता हूँ। देखो मैंने जैसे कि पहले बताया था आपको एडवांटेज में कि भाई अगर आपकी गाड़ी में आप alloy wheels लगा लेते हैं तो एक तो ऑफ रोडिंग में बहुत ज़्यादा काम आते हैं क्योंकि चौड़े टायर्स हो जाते हैं, तो ऐसी कई बार जगह आती हैं जहाँ पे आपकी गाड़ी compare to stock alloy wheels जो कि पतले हैं उनसे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती है। जैसे कि आप बालू रेत में लेके जाते हैं या फिर किसी डेजर्टेड एरिया में लेके जाते हैं तो वहाँ पे जो है ये बहुत ज़्यादा अच्छे परफॉर्म करेंगे। सेकंड एडवांटेज मैं आपको बताऊँ इसकी ये है कि भाई चूँकि ये बहुत मोटे हो जाते हैं तो इनकी पकड़ रोड पर बहुत ज़्यादा अच्छी बन जाती है, जिसकी वजह से जो गाड़ी चलती है तो ऐसी लगती है कि भाई हाँ जो गाड़ी है वो काफ़ी ज़्यादा रोड के चिपके चल रही है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस देती है। थर्ड गाइस मैं बताऊँ कि गाड़ी के लुक्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा एनहेंस हो जाते हैं कंपेयर टू जो स्टॉक अपने alloy wheels होते हैं उनसे, मानो या ना मानो, बट हाँ alloy wheels के लुक बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं जो बाहर लगे होते हैं। कंपनी इतने अच्छे alloy wheels नहीं दे पाती है, इसलिए लोग बाहर के alloy wheels लगवाते हैं मोस्टली। तो ये कुछ ही गाइस मेरी राय, और मैंने स्पेशली इसलिए वीडियो बनाई, अगर इनकेस आप प्लान कर रहे हो alloy wheels लगवाने के तो आप ये सारी वीडियो देख के खुद अंदाज़ा लगवा सकते हैं कि आपको लगवाने हैं या नहीं लगवाने। लगवाने ना लगवाना आपके ऊपर है, बस मेरा काम था कि आपको एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज बतानी हो। आप में से जो जो एग्री करें नीचे कमेंट कर दें, एंड अगर और भी कोई पॉइंट्स आपको पता हो तो प्लीज़ वो भी बताएं। मिलते हैं कल नई वीडियो में, बाय, धन्यवाद। सो, जैसे कि आपने देखा होगा मैंने पूरा आप लोगों को बताया कि भाई हाँ जो CUSTOM ALLOY WHEELS होते हैं उनकी ये डिमेरिट्स हैं एंड जो स्टॉक alloy wheels होते हैं उनकी ये एडवांटेजेस हैं। आपके मन में क्या बात आई वो मुझे प्लीज़ लिख के बताइएगा, कोई चीज़ गलत बोल दी हो तो वो भी बताइएगा, एंड आप लोग क्या क्या सोचते हैं वो भी मुझे बताइएगा, अपनी कमेंट सेक्शन में राय लिख के बताइएगा। खैर भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही, तो उम्मीद करता हूँ पसंद आए, पसंद तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं कल नई वीडियो में, बाय, धन्यवाद।